नमस्कार, loksabha tv पर हमारे खास कार्यक्रम फैसले में आपका स्वागत है। मैं हूं Manoj verma. न्याय का सबसे बड़ा सिद्धांत है भरोसा। भरोसा कायम रखने के लिए जरूरी है न्याय की चौखट से निकला हुआ एक सही फैसला, वो फैसला जो नजीर बन जाए, वो फैसला जो देश की तस्वीर बदल दे, वो फैसला जिसका सरोकार हमसे और आपसे हो। आज हम सुप्रीम कोर्ट के एक ऐसे ही फैसले के साथ एक बार फिर से आपके साथ हैं।
न्यायालय हमेशा वही फैसला देता है जो सच्चा है।
मैं उसको आदर सम्मान करता हूँ।
बड़ा आदमी हो छोटा आदमी हो सबके लिए बराबर है कानून।
सबके लिए एक जैसी है।
इस कार्यक्रम में हम सुप्रीम कोर्ट के हाल ही में दिए गए एक अहम फैसले पर चर्चा करेंगे। सम्मानित जजों वाले सर्वोच्च न्यायालय की किसी बेंच के उस फैसले पर पैनलिस्ट के साथ चर्चा करेंगे जिसका सरोकार सीधा-सीधा आपसे जुड़ा हो। साथ ही हम इस बात को भी जानने की कोशिश करेंगे कि राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक पैमाने पर इस फैसले का क्या असर रहा है। आज हम बात करेंगे भारत में cricket की साख को बहाल करने को लेकर सुप्रीम कोर्ट के एक अहम फैसले की, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई में प्रशासनिक सुधारों पर बनी जस्टिस आर एम लोढ़ा समिति की अधिकतर सिफारिशें मंजूर कर ली हैं। इसमें सबसे अहम है मंत्रियों, नौकरशाहों और 70 वर्ष से अधिक के लोगों के पदाधिकारी बनने पर रोक। क्या है ये पूरा मामला, आइए हमारे सहयोगी अमरेंद्र गुप्ता की इस रिपोर्ट के जरिए जानते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने बीसीसीआई को लेकर जस्टिस आर एम लोढ़ा की समिति के अधिकतर सुझावों को मंजूर कर लिया है, जिनमें मंत्रियों, आईएएस अधिकारियों और 70 साल से अधिक उम्र वालों के पदाधिकारी बनने पर रोक शामिल है। हालाँकि आरटीआई के अधीन लाने और cricket में सट्टेबाजी को वैध बनाने का फैसला संसद पर छोड़ दिया गया है।
भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड में लंबे समय से कुछ गुटों से ताल्लुक रखने वालों का ही दबदबा रहा है, लेकिन अब अगले छह महीने में दुनिया के इस सबसे अमीर खेल संगठन का हुलिया एकदम से बदलने वाला है। बीसीसीआई में सुधार के लिए जस्टिस आर एम लोढ़ा समिति की सिफारिशों को सुप्रीम कोर्ट ने स्वीकृति देकर इन्हें छह माह में लागू करने को कहा है। जस्टिस लोढ़ा समिति की ज्यादातर सिफारिशें बीसीसीआई में पारदर्शिता लाने वाली हैं। इसमें तीन सिफारिशें ऐसी हैं जो बोर्ड की तस्वीर बदल देंगी और पावर सेंटर भी बदल जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस लोढ़ा कमेटी की सिफारिशों को मानते हुए उम्मीद जताई है कि कमेटी के सुझाव से बोर्ड के कामकाज में और पारदर्शिता आएगी। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश, किसी पद के लिए आयु सीमा सत्तर साल होगी। मंत्री और सरकारी अधिकारी बीसीसीआई की गवर्निंग काउंसिल से नहीं जुड़ेंगे। गवर्निंग काउंसिल में सीएजी का एक सदस्य शामिल होगा। हर राज्य के लिए एक ही वोट होगा।
राज्यों में एक से ज्यादा cricket एसोसिएशन होने पर रोटेशन प्रक्रिया लागू होगी। सट्टेबाजी पर संसद को कानून बनाने के लिए कहा गया है। बीसीसीआई को आरटीआई के दायरे में लाने के निर्देश दिए गए हैं। विज्ञापन पॉलिसी पर निर्णय बीसीसीआई खुद करे, ऐसा कहा गया है। प्लेयर्स एसोसिएशन की सिफारिश को भी माना गया है। बीसीसीआई और राज्य cricket एसोसिएशनों में 70 साल से ज्यादा के व्यक्ति के पदाधिकारी बनने पर रोक का मतलब है कि शरद पवार, एन श्रीनिवासन, निरंजन शाह, एमपी पांडव और फारूक अब्दुल्ला के लिए दरवाजे बंद हो जाएंगे। लोढ़ा समिति ने खिलाड़ियों के अधिकारों को भी आवाज दी है। सुप्रीम कोर्ट ने बोर्ड की आपत्ति को दरकिनार करके प्लेयर्स एसोसिएशन को केंद्र और राज्य दोनों स्तर पर बनाने को कहा है। बहरहाल ये वे कुछ अहम फैसले हैं जिसका असर बीसीसीआई के ढांचे पर पड़ेगा। बीसीसीआई भी अपने बयान में साफ कर चुकी है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पालन करेगी। यानी कि कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि लोढ़ा समिति की सिफारिशों के लागू होने से भारतीय cricket कंट्रोल बोर्ड के कामकाज में पारदर्शिता आएगी।
बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस आर एम लोढ़ा के सुझावों को मानते हुए ये उम्मीद जताई है कि कमेटी के इन सुझावों से बोर्ड में बदलाव जरूर आएगा। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक बीसीसीआई को भी ये बदलाव स्वीकार करना चाहिए, यानी कि अब कोर्ट के इस फैसले के बाद हितों के टकराव से बचने के लिए cricket में एक व्यक्ति के पास एक ही पद होना चाहिए। अमरेंद्र गुप्ता, loksabha tv.
तो आपने ये देखी रिपोर्ट। हमारे खास एक्सपर्ट विस्तार से सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर चर्चा करेंगे और इस मामले के जरूरी तथ्यों को उजागर करने की भी कोशिश करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि इस मुकदमे में क्या कानूनी सवाल थे, इस केस पर न्यायालय में आए सभी पक्षों की क्या दलील थी और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में क्या फैसला दिया और क्यों। हम अपने एक्सपर्ट से यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला किस आधार पर दिया। इस फैसले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जानकारों का एक पैनल मौजूद है। हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व क्रिकेटर सुरेंद्र खन्ना, सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता अमित पाई और खेल पत्रकार हरपाल बेदी। आप तीनों का स्वागत है कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
आपने ये रिपोर्ट देखी। सुरेंद्र खन्ना जी, आपसे सबसे पहला सवाल मेरा आपसे है, आप जाने माने क्रिकेटर इस देश के रहे हैं, इस फैसले का cricket पर और इस देश में जो cricket की व्यवस्था उस पर क्या असर पड़ने वाला है?
मनोज, ये ऐतिहासिक फैसला है और सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार खेल संस्थाओं में, खासकर cricket के अंदर, पहली बार ही इंटरवीन किया है। नहीं तो आज तक जो हिस्ट्री में देखा जाए तो जब कभी भी खिलाड़ियों ने कोशिश की या किसी ने जो भी गड़बड़ी होती थी उसको उजागर करने के लिए कभी कोर्ट में जाने की कोशिश की तो सुप्रीम कोर्ट ने कभी उसको एंटरटेन नहीं किया, हाई कोर्ट ने कभी एंटरटेन नहीं किया।
जी। जी।
एक मौका था जब सुप्रीम कोर्ट ने वेस्ट इंडीज़ दौरे के बाद खिलाड़ी जो है आते हुए अमेरिका में पाँच छः खिलाड़ी मैच खेलने के लिए उनको छः साल बैन किया था, तो सुप्रीम कोर्ट में तुरंत जो है एक ही दिन में सुनवाई होकर उनका बैन हटा था और बीसीसीआई को मानना पड़ा था।
जी।
तो मैं समझता हूँ कि ये आने वाली जनरेशन जो हैं उनको इसका लाभ मिलेगा। और अभी क्योंकि ये फैसला आया है, जो 40-50 साल से एडमिनिस्ट्रेटर्स बैठे हुए हैं, वो एक सोने की मुर्गी जो मिली हुई थी अब वो उनके हाथ से जा रही है, तो वो इसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे और वो भ्रम फैलाने की कोशिश करेंगे मार्केट में, अखबारों में।
जी। जी।
जैसे एक चुनाव श्रीनगर में करवा दिया गया जब ये निर्णय आया सुप्रीम कोर्ट का, उसके नेक्स्ट डे, और उसमें 75 साल के वहाँ से जे एंड के के मंत्री हैं, उनको उसके अंदर प्रधान चुन लिया गया।
जी। जी।
तो फिर लोधा साहब को यहाँ से एक डायरेक्टिव भेजना पड़ा बोर्ड के अध्यक्ष को और सेक्रेटरी को, निरंजन शाह और अनुराग ठाकुर को, कि 9 साल के लिए भी जो लोग लगातार पोस्टों पर रहे हैं उनके लिए भी कोई स्थान नहीं है, उनका भी जो है कार्यकाल अब खत्म हो गया और ये लोग इस तरह से चुनाव नहीं लड़ सकते।
जी। जी।
तो वो डायरेक्शंस भी भेज दी गई हैं। तो आसान नहीं है इनको एक्सेप्ट करना, बट ये सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है और ये आने वाली जो है, जो नेपोटिज्म, जैसे जवानी से एक इंसान बुढ़ापे की तरफ चलता है तो बीच में उसको बीमारियां लग जाती हैं, किसी को डायबिटीज़ लग जाती है, किसी को बीपी हो जाता है, किसी को कुछ हो जाता है।
जी।
ये ऐसे ही cricket जैसे जैसे अपनी जवानी से आईपीएल तक आई, इसमें नेपोटिज्म आ गया, फिक्सिंग आ गई, बैटिंग आ गई, इसके अंदर जो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ गए, बीसीसीआई में आ गए।
जी। जी।
अब उनको दूर करने के लिए जो आ, सर्जरी की गई है वो मैं तारीफ़ करना चाहूँगा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की, ठाकुर साहब और कलीफुल्ला साहब का जो बेहतरीन ऑर्डर है।
जी।
और इस थ्री मेंबर पैनल जो उन्होंने बनाया लोधा साहब के अंडर, जितना इंटेंसली एग्जाम्पलरी काम उन्होंने किया है, जो बातें उन्होंने पहले सजेस्ट की जिस पे मोहर लगाई ठाकुर साहब और कलीफुल्ला साहब ने, उनकी तारीफ करना चाहूँगा।
जी।
और वो इस हेल्थ को, cricket में जो खराबी आई थी बीसीसीआई में, रिफॉर्म्स के माध्यम से उसे दूर करना चाहते हैं, एंड I welcome that, और उनको सलाम भी करता हूँ एज एन एक्स क्रिकेटर।
जी। जी, हमारे साथ अमित भाई जी, आप हमें बताएं इस बात को कि सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है, आप इस मामले से जुड़े रहे हैं, क्या कानूनी इसका आधार रहा और ये फैसला क्यों देना पड़ा?
मनोज जी, 22 जनवरी 2015 में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था BCCI versus cricket association of Bihar.
ji.
उसमें उन्होंने conflict of interest of a certain individual को सेंटर पॉइंट बना के उन्होंने एक, एक, एक लॉ ले डाउन किया कि एक इंस्टीट्यूशन है और उसकी इंटेग्रिटी, जो इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी, उसको बचाने की ज़रूरत है।
जी।
एंड cricket ऐसा खेल है जो पूरे देश को जोड़ देता है। It is one of the most unifying sports in the country.
जी बिल्कुल। ji.
अब बीसीसीआई एकमात्र स्पोर्टिंग बॉडी है जो इतना बड़ा है, जिसके पास इतना पैसा है और वो गवर्नमेंट के अंडर नहीं आता है।
नहीं, ठीक।
बाकी सारे स्पोर्ट्स बॉडीज जो है गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, कोई ना कोई चेक्स एंड बैलेंसेस है। बीसीसीआई एकमात्र है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई अंडर थ्री वेरी एमिनेंट जजेस, जिनको फॉर्मर चीफ जस्टिस लोधा साहब ने हेड किया।
जी।
उस कमेटी ने छः एक साल तक बहुत काम किया है, ऑलमोस्ट 75 लोगों से मिले हैं, वेरियस जगह पे बैठे हैं और उन्होंने उन्होंने एक रिपोर्ट बनाई जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कंसिडर किया। अब उस रिपोर्ट में क्या कंसिडर किया सुप्रीम कोर्ट के कमेटी ने?
जी।
उस रिपोर्ट में बीसीसीआई में क्या-क्या हो रहा है, बीसीसीआई के जो एफिलिएट बॉडीज़ हैं उनमें क्या-क्या हो रहा है, उनके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और उनके जो प्लेयर्स हैं उनके क्या-क्या डिफ़िकल्टीज हैं और इस वजह से क्या-क्या cricket में हिंड्रेंसेस आ रही हैं, वो सारी चीज़ें देखी।
जी।
उसके बाद ये रिपोर्ट दी। It's a very comprehensive report.
जी।
ऐसा नहीं है कि दो तीन सिटिंग में कर लिया है। अगर कोई रिपोर्ट एक बार देख लेगा, एक झलक, तो उनको समझ में आएगा कि इतना कॉम्प्रिहेंसिव काम किया है इस कमेटी ने।
जी।
जब इतनी एमिनेंट कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट के सामने ये रिपोर्ट रखी, सुप्रीम कोर्ट ने सारी दलीलें सुन के ये डिसाइड किया कि जो कमेटी ने रिकमेंड किया है, it is in the interest of the sport.
Ji.
Cricket is not about administrators, it's about cricketers.
जी।
तो इस पॉइंट को रखते हुए cricket के बेटरमेंट के लिए सुप्रीम कोर्ट ने पिछले मंडे को जस्टिस लोधा की ऑलमोस्ट ऑल पॉइंट्स को एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर लिए।
सभी सिफारिशें मान ली। जी जी जी। हाँ, हरपाल जी, आप लंबे समय से खेल करते रहे हैं। ये जो खेल बीसीसीआई का कानूनी दृष्टि से हुआ है, हमने सुरेंद्र खन्ना साहब को सुना, अधिवक्ता अमित पाही जी को सुना, एज ए पत्रकार, खेल पत्रकार, आप इस फैसले को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, अब वो दोबारा रिपीट हो जाएगा कि ऐतिहासिक फैसला है। एक फैसला किसी को उम्मीद नहीं थी कि ऐसा आएगा। अब सबसे पहले है, जैसे आपने एक खदशा जाहिर किया कि यार हो सकता है, तो इसमें यह है कि एक हो सकता है इसको चेंज अगर गवर्नमेंट इंटरवीन करे कि साहब हम नहीं मानते, ऑर्डिनेंस लाए, वो जो लगता ही नहीं, या गवर्नमेंट लॉ बनाए जो इसका, why should government take it, तो उस पक्ष को आप हटा दें तो ये तो लग गया।
जी।
और गवर्नमेंट उन्होंने कहा छः महीने में लगा दे। मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा। गवर्नमेंट ने कहा था कलकत्ता हाई कोर्ट को कि अपना नाम चेंज करो, कलकत्ता ने कहा नहीं हम नहीं करेंगे, तो गवर्नमेंट अब बिल लेके आ गई कि आप चेंज करेंगे।
जी।
यहाँ तो गवर्नमेंट उस लेवल पे आए। मेरा नहीं ख्याल कि इस हालात में गवर्नमेंट कोई ऐसा काम करेगी कि साहब इनको बचाएगी, नज़र में आएगा कि इनको बचा रहे हैं, तो एक तो वो ख़त्म हो गया।
जी।
दूसरा इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये अब नहीं हो, देखिए आपको ये जनवरी में, दिसंबर में आ गया था ये फैसला, तो बीसीसीआई ने चैलेंज किया।
जी।
उसका बीसीसीआई के अध्यक्ष जो थे वो शशांक मनोहर थे, वो वकील थे। तो जब उन्होंने देखा कि मामला तो कुछ गड़बड़ है, वो बीसीसी पता लग गया था, उन्होंने कहा जी मैं अपनी सेफ्टी सोचूं पहले। पहले तो उन्होंने हिंदुस्तान के जितने इंटरेस्ट बेच दिए।
जी।
बड़ा इंटरेस्टिंग बात है कि एक इंसान क्या क्या कर सकता है अपनी सेफ्टी के लिए। शशांक मनोहर साहब गए आईसीसी में बोला कि हमारा जो है ना, हमें पैसा जो मिलेगा, मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं है, मैं गांधीवादी देश का हूँ, आप लीजिए, मुझे बना लीजिए। तो उसी का पता लग जाना चाहिए था कि क्या हो रहा। उन्होंने अपना अपना काम किया, जो भारत की ताकत थी आईसीसी में उसको ख़त्म की सिर्फ अपनी सीट के लिए, क्योंकि उनको पता चल गया था कि इधर नहीं होगा।
जी।
तो ये इसकी बड़ी रेमिफिकेशन है। तो वो चले गए। लोगों ने कहा जी क्यों चले गए? उन्होंने पहले तो हिंदुस्तान का सत्यानाश किया cricket का, उधर आईसीसी में खुद आईसीसी के अध्यक्ष बन गए। तो ये एक था, पहले आइडिया हो गया था इसका रेमिफिकेशन। और अगर आप मुझे कहा, जैसे सुरिंदर ने बताया, सुरिंदर ने एज ए क्रिकेटर बताया और इन्होंने वकील, मैं आपको बताऊंगा इसका रेमिफिकेशन सारी स्पोर्ट्स बॉडी पे होगा।
जी। जी।
क्यों होगा? क्योंकि अब ऐसा तो नहीं हो सकता सुप्रीम कोर्ट को एक बॉडी पसंद है तो हमें नहीं पता, क्योंकि हमारे पास हम गरीब हैं और क्रिकेटर है, तो ये तो नहीं होगा ना। अब उसमें एक और है, जैसे हमारे ये बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं, इनके पास इनके कंधों पे चार जिम्मेदारी, एक बीसीसीआई की है, एक हिमाचल प्रदेश के cricket एसोसिएशन की है, एक आईओए की वाइस प्रेसिडेंट की है, एक हॉकी इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट की।
जी।
अब आप हर जगह तो नहीं रख सकते। इसी तरीके से आप देखिए जितने भी हैं, और सबसे खूबसूरत बात इस cricket के बारे में ये है, या आईओए में ले लिए बीसीसीआई, इसमें सारी पार्टियां एक हैं। इसमें यह नहीं है कि आप बीजेपी के, आप कांग्रेस, सारे इकट्ठे हैं और इतने ज़बरदस्त इकट्ठे हैं कि आप सोचते हैं कि असली हिंदुस्तान में तो कोलिशन अगर बनानी है तो ये है।
जी।
इस देखिए, आप जब भी कोलिशन बनाते हैं गवर्नमेंट की, आप कुछ ये इधर लेते हैं कुछ नहीं लेते, मगर बीसीसीआई आईओए ने बता दिया है कि ये कैसे हिंदुस्तान इकट्ठा हो सकता है अगर आप हर आदमी अपना अपना मुफाद करे।
जी।
जहाँ पर ये आईओए ने ये, ये कोर्ट के इस जजमेंट ने आप नौजवानों की या जो नए एक्सपर्ट प्लेयर हैं उनकी आशाएं जगा दी हैं कि साहब अब कुछ हो सकता है। अब ये रामराज नहीं आएगा, ये नहीं कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट तो कहीं होता नहीं है, मगर आपको अगर अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट भी ठीक हो जाए तो बहुत फर्क पड़ेगा।
जी।
अच्छा, ये तो होगा कि सत्तर साल नहीं बनेंगे। एक तो सिरदर्दी थी, अगर मिनिस्टर बन जाते तो एक मिनिस्टरों की मैं एक डिफेंड करना चाहता हूँ, कोई भी मिनिस्टर नहीं बनना चाहता, उसको उसके चमचे बनाते हैं।
जी।
पहले मिनिस्टर कहते हैं ये मुझे काम है, जानता हूँ इतने मिनिस्टरों को जिन्होंने कहा हम नहीं बनेंगे, चमचे ले जाते हैं। और जब मिनिस्टर गया और उसको कहते हैं खून लग गया, वो छोड़ता ही नहीं। Same is the case I A S officer, एक तरफ कहते हैं हमें काम है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, अगर आपको काम है तो इसमें क्या करना है भाई। इंटरेस्टिंग चीज़ अब ये होगी जो डिस्कशन करने वाली है कि अब इसके बाद कोई cricket में आना चाहेगा, क्योंकि जब आपके पास पावर ही नहीं और पैसा ही गायब हो गया तो आप क्या करने आओ, किसने देश की सेवा करनी है?
जी।
ये देश की सेवा छोड़िए, अगर आपके पास पैसा नहीं है, आपके पास सी ए जी बैठा है, सब चेक कर, अब एक प्रदेश के हैं, अब एक पोर्ट है, एक ही रिप्रेजेंटेटिव है, तो आपके पास पैसा मिलना मुश्किल, अब मीटिंगें होंगी नहीं जो हर मीटिंग में करोड़ों रुपए खर्च होते थे।
जी।
तो अब इंटरेस्टिंग चीज़ नहीं कि इसका रेमिफिकेशन है, अब इंटरेस्टिंग चीज़ है कि कौन cricket में रहना चाहेगा।
हाँ, इसका सवाल जवाब लेंगे सुरिंदर खन्ना जी से, लेकिन समय एक ब्रेक का है, ब्रेक के बाद लौटेंगे तो इसके और पहलुओं को समझेंगे।
न्यायालय हमेशा वही फैसला देता है जो सच्चा है।
मैं उसको सह आदर सम्मान करता हूँ।
बड़ा आदमी हो छोटा आदमी हो सबके लिए बराबर है कानून।
सबके लिए एक जैसी है।
ब्रेक के बाद फैसले में आपका फिर से स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं बीसीसीआई के संबंध में सुप्रीम कोर्ट के फैसले की। सुरेंद्र खन्ना जी, ब्रेक पर जाने से पहले हरपाल जी ने एक बात कही थी कि इतनी अंकुशों के बाद बीसीसी में बीसीसीआई में कोई आना चाहेगा तब जब सत्तर साल का एक एज का कैप लगा दिया गया है कि अब सत्तर साल से अधिक का उम्र का व्यक्ति नहीं आ सकता, मंत्री सरकारी अधिकारी आ नहीं सकते, एक पद एक व्यक्ति, ये सिद्धांत लागू करने को कोर्ट ने कहा है। इतने सबके बाद कोई आना चाहेगा इसमें?
जी हाँ, अब रास्ते खुलेंगे जो खिलाड़ी इस खेल को खेलते हैं और उनमें काबिलियत है।
हाँ, खिलाड़ी आएगा, नेता बचेंगे। जी।
नहीं, नेता जो है मंत्री होके आप सोचो आपके पास समय नहीं होता है। हरपाल जी ने साथ में ये भी कहा कि मंत्री खुद नहीं आना चाहता, बट आज से पहले जो मैं आपको उदाहरण के तौर पे अगर कहूँ तो एन के पी साल्वे साहब हुए, वो जब स्टील मिनिस्टर थे हमारे बोर्ड के अध्यक्ष भी थे, और जब वर्ल्ड कप निकाल के लाए इंग्लैंड से सब कॉन्टिनेंट में, उसमें डालमिया और बिंद्रा साहब के साथ उनका बहुत बड़ा योगदान था।
जी। जी। जी जी। जी।
उसके बाद माधवराव सिंधिया जी, वो सिविल एविएशन रेलवेज मिनिस्टर थे, संडे को मैच भी खेलते थे रेलवे ग्राउंड में, मुझे याद है उनके साथ मैच खेलते हुए, और वो शाम अपना साथ में फाइलें भी मंगा लेते थे, बोर्ड के अध्यक्ष भी रहे।
जी।
इनकी प्रायोरिटी, और उनसे पहले एक नाम और वानखड़े साहब का, वो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर थे। सीसीआई और मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन की एक जॉइंट मीटिंग हो रही थी, क्योंकि मैचेस तब सीसीआई में होते थे, तो उसमें कुछ विवाद हो गया, कुछ बात नहीं मानी गई मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन की, तो उन्होंने वहाँ से मीटिंग से निकलने के बाद छः महीने में वानखड़े स्टेडियम तैयार हो गया वहाँ पे।
जी।
तो उस ज़माने, और ये जो नाम मैंने लिए, इन नेताओं का, लीडर्स का, मंत्रियों का इंटरेस्ट था cricket और cricket में सुधार और क्रिकेटर्स।
जी।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो अभी पिछले पंद्रह साल देखें, जब पैसा बहुत ज़्यादा आया, तो इसमें जिस तरह के लोग आए और जिस तरह की चीज़ें हुई हैं वो पहले नहीं देखने को मिलती थी।
जी। जी।
तो अगर आप अपनी जॉब में बिज़ी हैं और आप वहाँ समय नहीं देंगे और आपकी एब्सेंस में वहाँ पे कोई और कंट्रोल कर रहा है, तो लाजमी बात है वहाँ पे कमियाँ होंगी, भले ही आप कोई कंपनी रन कर रहे हो या दुकान रन कर रहे हो या बिजनेस रन कर रहे हो।
जी।
ये तो हो गया एक पहलू। और इसके अंदर I am sure जिनको पैशन है खेल का वो इसमें आएंगे और वो अच्छा काम करेंगे, मैं उम्मीद करता हूँ, और वो रास्ते खुलने चाहिए।
जी।
और आपने कहा सत्तर साल से ऊपर, अगर एक मैं खिलाड़ी की भी बात करूं, उदाहरण के तौर पे तेंदुलकर ने 40 साल की उम्र में cricket ख़त्म की, तो उसके पास उनतीस साल और हैं, 69 इयर्स तक, कि अगर वो एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाहता है।
जी।
और कमेंट्री में चला जाए तो कितनी उम्र तक, गावस्कर साहब जो है या कोई रिची बेनो पिचासी तक करता रहा, जेफरी बॉयकॉट जो है वो पिचहत्तर का है वो कर रहा है।
जी।
तो इसके अंदर ये नहीं है कि आप कर नहीं सकते हैं, बट आप जो है एक ही काम में रहें, आप दस जगह ना हो, because there are many more talents available.
जी।
और फिर यंगस्टर और एक्सपीरियंस्ड, नए आइडियाज़ भी आने चाहिए और अनुभव भी होगा। मेरे ख्याल उनहत्तर साल तक, सत्तर में तो चल ही नहीं पाते लोग, कुर्सी पे बैठ जाएं तो चार आदमी चाहिए उठाने के लिए।
जी।
जो हमारे बीसीसीआई के अध्यक्ष थे हरपाल जी भी उसको बात को मानेंगे, डालमिया साहब को जिनको अध्यक्ष बनाया, चार आदमी उनको चाहिए थे साथ में ले जाने के लिए, उनको उठा के कुर्सी पे बिठाने के लिए, अल्जाइमर से वो पीड़ित थे।
जी।
तो जब इनको लोधा साहब मिले और ये पैनल मिला, सब मिले, तो उन्होंने कहा ये एक इतनी बड़ी संस्था दस हज़ार करोड़ पंद्रह हज़ार करोड़ की, इसे प्रोफेशनली रन होना चाहिए और इसको जो प्रेसिडेंट है उसको मालूम ही नहीं है क्या हो रहा है, उससे सवाल कुछ कर रहे हैं वो जवाब कुछ दे रहा है।
जी।
तो जब इस तरह की चीज़ें सामने आई तब ये इस तरह का ऑर्डर और सुप्रीम कोर्ट ने इसके अंदर किया और ये अच्छा ही लेके आएगा।
जी। सुंदर खंडा, जी जी, एक इंपॉर्टेंट बात जी।
मैं बहुत पॉजिटिवली मनोज इसको देख रहा हूं और आने वाले समय में जो भी आएंगे खिलाड़ी और जिस तरह से ये डायरेक्शन जो ये बुकलेट जो अमित के पास है वो उस पर रोशनी और डाल सकते हैं। <clears throat> अगर आप इसको नेट पे ये मेल जब करेंगे, आपको आप पढ़ेंगे, अगर उन्होंने कोई चीज़ सजेस्ट की है तो उसको बहुत खूबसूरती से एक्सप्लेन किया है और इम्पार्शल होके कि इसमें सुधार के लिए है, ये हमारा किसी से द्वेष नहीं है क्योंकि ये खेल लाजवाब है।
जी। नहीं, एक एक जल्दी से ए, एक ए, एक विषय पर और आपका जान चाहूँगा कि बीसीसीआई के आर्थिक उसको लेके भी सवाल बहुत उठते रहे हैं, इनकम टैक्स दिया नहीं दिया, पैसों को लेकर, इसमें सीएजी की बात एक और कही है सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में, ये कितना महत्वपूर्ण है?
जी। जी जी। देखिए दिल्ली के अंदर, डीडीसीए के अंदर डीडीसीए के अंदर तीन गवर्नमेंट नॉमिनी हैं पिछले तीस साल से, तब तो किसी ने कंप्लेन नहीं की।
आप कई बार इशू उठाते भी रहे, इसीलिए पूछा मैंने आपसे। जी।
आज अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है एक सीएजी का आदमी हो जाए, सीएजी का ऑडिट कराएगा तो किसकी मजाल है उसकी नाक के नीचे कोई हेराफेरी करेगा।
जी।
तो ये आगे जो रिफॉर्म्स उन्होंने कहे हैं ये अच्छाई की तरफ ही मनोज, और हम इसको पॉजिटिवली देख रहे हैं और बीसीसीआई को भी इसको पॉजिटिवली देखना चाहिए।
जी जी। जी जी। अमित, इसमें दो तीन बातें और कही गई हैं कि सट्टेबाजी को रोकने के लिए संसद कानून बनाए, सीएजी की बात इसमें है, आरटीआई की बात कहा है, तो कानूनी दृष्टि से ये कितना और पुख्ता चीज़ें होने जा रही हैं?
उस पर मैं आपको कहना चाहता हूँ, जहाँ सट्टेबाजी की और आरटीआई की बात हुई है उसमें लोधा साहब ने भी ये कहा है कि we refer it to the legislature to take an appropriate call.
जी।
यही बात सुप्रीम कोर्ट ने दोहराई है। सुप्रीम कोर्ट ने कोई डायरेक्शन नहीं दिया है कि आप इसको लागू कीजिए।
जी।
सिर्फ लोधा साहब ने कहा है कि आप legislature is the appropriate body आप, आप देखिए, अगर आपको लगता है कि बेटिंग और आरटीआई का करना चाहिए तो आप कर लीजिए। That is what it is left at.
जी।
जहाँ तक सी एंड ए जी की बात की है, सी एंड ए जी से ज़्यादा एक और इम्पॉर्टेंट, बहुत इम्पॉर्टेंट एंड यूनिक फीचर है इस रिपोर्ट का, परफॉर्मेंस ऑडिट।
जी।
परफॉर्मेंस ऑडिट।
आज के दिन में बीसीसीआई से स्टेट एसोसिएशन में पैसा जाता है, उस पैसे का क्या होता है किसी को नहीं पता।
जी।
आज जो है परफॉर्मेंस ऑडिट के, बिकॉज ऑफ परफॉर्मेंस ऑडिट, जब बीसीसीआई स्टेट एसोसिएशन को पैसा देता है, स्टेट एसोसिएशन को अकाउंट्स देने पड़ेंगे कि उस पैसे को उन्होंने कैसे इस्तेमाल किया है।
जी।
There are a lot of states जिनके पास फुल मेंबरशिप है बीसीसीआई का, जिनको सब्सटैंशियल ग्रांट्स मिलते हैं, बट उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, जैसे खुद का स्टेडियम नहीं है।
जी। जी।
As an example, Goa cricket association को बीसीसीआई से लगभग 140 करोड़ रुपए मिले हैं पच-, पाँच साल के पीरियड में, as per BCCI affidavit in the Supreme Court.
जी।
140 करोड़ रुपए। वहाँ पे गोवा cricket एसोसिएशन का अपना स्टेडियम नहीं है। अनफॉर्चुनेटली गोवा cricket एसोसिएशन में आप, आपने न्यूज़ में पढ़ देखा ही
जी, जी, जी,
उसके
है कि गोवा cricket एसोसिएशन में
कई तमाम, तमाम
पहली
हो क्या
ऐसे राज्य हैं।
बार मनोज ऐसा हुआ अमित
रहा है,
जी, जी।
की जिसमें प्रेसिडेंट, ट्रेजरर और सेक्रेटरी तीनों जेल गए।
जी, जी।
and they still hold the post.
ह- Harpal जी, इस फैसले के बाद क्या कुछ बदलने जा रहा है बीसीसीआई में राजनीतिक तौर पे?
देखिए
और दूसरा, आपने शुरू में कहा था कि इसका असर दू, दूसरी संस्थाओं पे भी पड़ेगा, कितनी पारदर्शिता आएगी, कितना वो होगा उस, उस जी।
देखिए मैंने कहा ना रामराज तो नहीं आएगा इतनी जल्दी, आना भी चाहिए, उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि समथिंग then wrong जितनी जल्दी।
नहीं, कुछ तो अच्छा हो गई।
<coughs> मगर जैसे अभी इन्होंने कहा कि ये इतना इतना पैसा है, देखिए बीसीसीआई में क्या हुआ, जैसे अभी सुरेंद्र खन्ना ने तीन नाम दिए, वो बंदे ही अलग थे, सालवे, सिंधिया या वानखेड़े, वो मंत्री थे, मगर उन्होंने डे टू डे इतना पंगेबाजी नहीं ली कि तुम क्या करो, क्योंकि बेसिकली वो अबाउ उस स्टेट में नहीं थे वो। आप सालवे साहब ये नहीं था कि सारा दिन cricket ही देखते, तो एक तरह से एडमिनिस्ट्रेटर, बट बाकी लोग रन करते थे, उनका होना बड़ा एक इफेक्ट था। जब से ये आईपीएल वगैरह शुरू हुआ तो धांधली, उस अरबों रुपया है, अब यहाँ कोई संत महात्मा को बैठाए वो तो बैठेगा कोई नहीं, अरबों रुपया और वो भी अनअकाउंटेड फॉर।
जी।
देखिए ना, आप देखिए ये आठ साल से आईपीएल चल रहा है, दुनिया में पहली ये, ये आईपीएल लीग है जहाँ पर आपको अभी तक नहीं पता कितना खर्च, पैसा खर्च है और वापस कैसे आ रहा है।
जी।
इधर किसी इंडस्ट्रीज को आप बोले कि पाँच दस हज़ार रुपया खर्चो एक स्कूल बनाओ, वो कहेगा जी मुझे क्या फ़ायदा है।
जी।
आप हॉस्पिटल बनाओ दस करोड़ का, कहते हैं मुझे कोई फ़ायदा। यहाँ पर ये बीस बीस, एक बांग्लादेशी प्लेयर था उसको आठ करोड़ रुपये दिए, उसने छः वाले की, वो मतलब बांग्लादेश ढाका खरीद लिया होगा उसने आठ करोड़ में, उसको काम में डेढ़ आठ बाल की, आप एक करोड़ उसने एक आठ की बारह बालें की, उससे हिसाब किताब लगाया गया।
जी। जी।
जिस तरीके से इतना वाहियात पैसा गया, देखिए ना, इसको आपने ईपीएल अंग्रेजों की इंग्लिश प्रीमियर लीग के साथ मुकाबला किया, वहाँ पर एक एक पैसे के हिसाब होता है, यहाँ पर कोई पता ही नहीं, अरबों रुपया डाल रहे हो और क्यों डाल रहे हो भाई? देखिए ना, आप मैं अगर कोई बिजनेस कर रहा हूँ, if I am putting the money I want return, एक साल, दो साल, तीन, बड़ी बड़ी कंपनियां डूब गई हैं जब चार साल के बाद पैसा वापस नहीं आया। यहाँ पर आईपीएल इज फ्लरिशिंग, ये सारा ब्लैक मनी है क्या, मनी लॉन्ड्रिंग है।
जी।
वो जब पैसा आ गया सब नेता कहने कि इसका पूछने वाला कोई नहीं, जिसका वली वारिस ही नहीं है, वो ऐसा था कि खजाना पड़ा लूटो, या मॉब पड़ जाता है, मॉब पड़ गया था आईपीएल में, और जिसको हाथ आए, अब सारे ईमानदार बने, उसको तो सब टूट पड़े थे, ऐसा कि इसे लूट लो पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
जी।
यहाँ पर देखिए सुप्रीम कोर्ट का क्या है, ये इसमें छोड़िए कितने फायदे होंगे, तीन टर्म हो या ना हो, मगर जो मॉब मेंटालिटी थी कि लूटो कोई पूछने वाला नहीं है, उस पर रोक लगी।
जी जी जी। सुरेंद्र खन्ना जी, अगर एक टिप्पणी आपसे चाहूँ इस फैसले पर, एक शब्द में आप क्या कहेंगे?
एक्सेलेंट।
और आप अमित जी?
चेंज।
ऐतिहासिक, हिस्टोरिक।
हरपाल जी? बिल्कुल ऐतिहासिक फैसला है cricket के लिए। फैसले में आज इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।